Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT geography class 6 के एमसीक्यू। आज इसी क्रम में यहां पर आपका चैप्टर नंबर 4 है। यहां पर हम मानचित्रों से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है आपका, मानचित्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, मानचित्र पृथ्वी की सतह या इसके एक भाग का पैमाने के माध्यम से चपटी सतह पर खींचा गया चित्र है। सेकंड, जब बहुत से मानचित्रों को एक साथ रख दिया जाता है तो एक एटलस बन जाता है। थर्ड है आपका, मानचित्रों से एक ग्लोब की अपेक्षा हमें कम जानकारी प्राप्त होती है। देखिए, आपने जैसा कि आप लोग जानते हैं, ग्लोब आपकी पृथ्वी का प्रतिरूप होता है। तो ग्लोब पर हम क्या है, ग्लोब पर पृथ्वी के किसी एक भाग की जानकारी हम प्राप्त नहीं कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें अपने देश के बारे में, राज्य के बारे में, जिले के बारे में या अपने शहर या गांव के बारे में एक विस्तृत अध्ययन करना हो तो हम उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम ग्लोब से अध्ययन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ग्लोब पर तो बहुत कम जगह होती है। तो उसके लिए हम मानचित्र का प्रयोग करते हैं। तो मानचित्र पृथ्वी की सतह या इसके एक भाग का पैमाने के माध्यम से चपटी सतह पर खींचा गया ये चित्र है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड है, जब बहुत से मानचित्रों को, यानी अलग अलग जगहों के मानचित्रों को, मान लीजिए भारत का मानचित्र है और ऑस्ट्रेलिया का है, अफ्रीका का है, अलग अलग प्रकार के मानचित्र हैं, तो उन सबको जब एक जगह रख दिया जाता है, एक जगह इकट्ठा कर लिया जाता है, तो उस किताब का नाम रख दिया जाता है एटलस, उसे हम एटलस कहते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। मानचित्रों से ग्लोब की अपेक्षा हमें कम जानकारी प्राप्त होती है। देखिए तीसरा वाला कथन गलत है। जैसा कि हम लोग जानते हैं, ग्लोब पर हमें कम जानकारी मिलती है, जबकि मानचित्र का अध्ययन जो है विस्तृत रूप के लिए किया जाता है, यानी मानचित्रों से हमें विस्तृत रूप की जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं मानचित्रों से हमें एक ग्लोब की अपेक्षा ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है। तो यहाँ पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आंसर है आपका ए, केवल एक और दो। दूसरा प्रश्न है अब आपका, भौतिक मानचित्र में किन्हें शामिल किया जाता है? पर्वत, पठार, मैदान, महासागर, देश या राज्यों की सीमाएं। देखिए बात करें भौतिक मानचित्र की, तो पृथ्वी की जो प्राकृतिक आकृतियां हैं, जिनमें पर्वत आते हैं आपके, पठार आते हैं, जिसमें मैदान आते हैं, इसके अलावा आपकी जो रिवर्स हैं यानी कि नदियां हैं, ये भी इसमें आती हैं, आपके महासागर आते हैं इत्यादि को दर्शाने वाले जो मानचित्र होते हैं उनको भौतिक मानचित्र या फिर उच्चावच मानचित्र भी कहते हैं, या फिर इसका एक दूसरा नाम और है उच्चावच मानचित्र। ठीक है, तो इसमें आपके ये चार आ जाते हैं, देश या राज्य की सीमा इसमें नहीं आती हैं। तो आपका आंसर होगा आपका सेकंड का सी, एक दो तीन और चार।
तीसरा प्रश्न है अब आपका, राज्यों, नगरों, शहरों तथा गांवों और विश्व के विभिन्न देशों व राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्र को क्या कहा जाता है? भौतिक मानचित्र, राजनीतिक मानचित्र, थीमेटिक मानचित्र या इनमें से कोई नहीं। देखिए, बात करें राज्यों की, नगरों की, शहरों या गांव की या फिर विश्व के विभिन्न देशों, राज्यों और उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्र को यहाँ पर राजनीतिक मानचित्र कहते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरे का आंसर होगा आपका बी वाला। चौथा प्रश्न है अब आपका, थीमेटिक मानचित्र में किसे किसे शामिल किया जाता है? सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र, वन तथा उद्योगों के वितरण दर्शाने वाले मानचित्र। देखिए, बात करें तो कुछ मानचित्र आपके विशेष जानकारियां प्रदान करते हैं, जैसे सड़कों के बारे में, सड़कों का जाल फैला हुआ है, रेलवे का जाल फैला हुआ है, यानी ये विशेष जानकारियां जो है हमें दे रहे हैं। या फिर वन या उद्योगों की जो वितरण है वो हमें दर्शाते हैं। तो इस तरह के जो मानचित्र होते हैं इनको थीमेटिक मानचित्र कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा आपका डी, यानी ये सभी जो मानचित्र हैं आपके थीमेटिक मानचित्र में आते हैं। तो चौथे का आंसर होगा यहाँ पर डी वाला। पांचवा प्रश्न है अब आपका, निम्न में से कौन सा मानचित्र का घटक नहीं है? दूरी, तापमान, दिशा, अक्षांश, प्रतीक। देखिए, बात करें तो मानचित्र के घटकों में आपकी दूरी आ जाती है, इसके अलावा दिशा आ जाती है और प्रतीक आ जाते हैं। इसमें तापमान और अक्षांश इसमें शामिल नहीं है। अक्षांश और देशांतर से को जो है हम ग्लोब पर इस्तेमाल करते हैं, मानचित्र में इसका प्रॉपर तरीके से उपयोग संभव नहीं है। तो यहाँ पर इसमें तीन इसके घटक हैं, दूरी, दिशा और प्रतीक। तो यहाँ पर कौन कौन से घटक नहीं है आपके, तो आपके केवल दूसरा और चौथा वाला कथन यहाँ पर नहीं है। तो पांचवें का आंसर होगा आपका डी, केवल दो और चार। छठवां प्रश्न है अब आपका, दिक्सूचक यंत्र में चुंबकीय सुई की दिशा हमेशा किस दिशा में होती है? पूरब पश्चिम, उत्तर दक्षिण, उत्तर पश्चिम या दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम, उत्तर पूर्व। देखिए, जो आपकी दिक्सूचक यंत्र है जिसको हम कंपास के नाम से भी जानते हैं, तो कंपास का उपयोग हम लोग दिशा मापने के लिए करते हैं, दिशा के ज्ञान के लिए करते हैं। और कंपास की जो सुई होती है वो हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा में जाकर ठहरती है। तो यहाँ पर आपका छठवें का आंसर होगा आपका बी वाला। सातवां प्रश्न है अब आपका, मानचित्र के संदर्भ में किन दिशाओं को प्रधान दिग्बिंदु कहा जाता है? उत्तर, उत्तर पूर्व, दक्षिण, दक्षिण पश्चिम, पूर्व या पश्चिम। देखिए, यहाँ पर बात करें जो आपके मानचित्र के संदर्भ में जो दिशाओं को दिग्बिंदु जो कहा जाता है, प्रधान दिग्बिंदु कहा जाता है, इनमें आपकी चार दिशाएं आती हैं, जिसमें आपकी उत्तर है, दक्षिण है, पूर्व है, पश्चिम है। यानी अगर हमें ये चार दिशाओं का ज्ञान, यानी उत्तर का ही एक दिशा का ही ज्ञान प्राप्त हो जाए तो बाद बाकी तीन दिशाएं हम आराम से निकाल लेते हैं। तीन दिशाओं के बाद इनके बीच में जो जो दिशाएं बन रही हैं, जैसे उत्तर पूर्व है, उत्तर पश्चिम है, इसके अलावा दक्षिण पूर्व है, दक्षिण पश्चिम है, तो ये दिशाओं का ज्ञान भी हम बड़े आराम से फिर कर पाते हैं। तो यहाँ पर आपका प्रधान दिग्बिंदु वाली दिशाएं आपकी जो हैं ये चार हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा आपका ए, एक, तीन, पांच और छह।
आठवां प्रश्न है अब आपका, मानचित्र के संदर्भ में रूढ़ प्रतीक किसे कहा जाता है? पहला है, जिन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में राष्ट्र स्तर पर सहमति हो, जिन प्रतीकों के द्वारा प्राकृतिक स्वरूपों को दर्शाया जाता है, जिन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में अंतर्राष्ट्रीय सहमति हो, या उपरोक्त सभी। देखिए, जो आपके रूढ़ प्रतीक हैं तो मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे सभी आसानी से समझ सकते हैं, और इन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति भी है, तो इन्हें हम रूढ़ प्रतीक कहते हैं। यानी जिन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में अंतर्राष्ट्रीय सहमति हो उसको रूढ़ प्रतीक कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा हॉस्पिटल के लिए हमेशा प्लस साइन इस्तेमाल होता है, ठीक है, तो ऐसे करके जो साइन है इन पर अंतर्राष्ट्रीय सहमति बनी हुई है, यानी सभी देशों, दुनिया के सभी देशों में आपको यही साइन देखने को मिलेंगे। नौवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन आपका असत्य है, यानी गलत कौन सा है। पहला है, जो मानचित्र पैमाने पर आधारित ना होकर याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होते हैं उन्हें रेखाचित्र मानचित्र कहते हैं। सेकंड है आपका, एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखाचित्र खाका कहलाता है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे जो पहला वाला ऑप्शन है वो रेखाचित्र मानचित्र के बारे में है। रेखाचित्र एक आरेखण होता है जो वास्तव में पैमाने पर ना होकर याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होता है। जैसे आपने देखा होगा कई बार हम क्या करते हैं, कभी किसी को रास्ता बताते हैं, मान लीजिए हम कहीं जा रहे हो अपने परिवार वाले को या बाहर वाले मित्र को बताते हैं कि आपको बस स्टैंड से उतरकर कहाँ जाना है, इस तरह से ऐसे करके ये, ये वाला रोड आएगा, फिर आप यहाँ पर टर्न लेंगे, इस साइड में टर्न लेंगे, यहाँ पर एक दुकान पड़ेगी, ऐसे करके आप ऐसे करके बताते हैं, तो वो रेखाचित्र मानचित्र है। ये वास्तव में हमारी याददाश्त और स्थानीय प्रेक्षण पर आधारित होता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। वहीं बात करें, यहाँ पे बताया गया है छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखाचित्र खाका कहलाता है, ये बिल्कुल सही है। हम ये देखते हैं कि एक बड़े पैमाने वाले मानचित्र से हमें बहुत सी जानकारियां प्राप्त होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जिन्हें हम कभी-कभी जानना चाहते हैं, जैसे कमरे की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, ऊंचाई कितनी है, ये बेसिकली मानचित्र में नहीं दिखाई जाती हैं। तो खाका वाले मानचित्र में क्या है, जो भी स्थान है उसका नक्शा दिया होता है और उसकी लंबाई चौड़ाई सबका ज्ञान वहां पर दे रखा होता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। अब चूंकि पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, ना तो पहला असत्य है और ना ही दूसरा असत्य है, तो आंसर है नौवें का डी। दसवां प्रश्न है अब आपका, वृक्षों के वितरण को दिखाने वाले मानचित्र हैं भौतिक मानचित्र, थीमेटिक मानचित्र, राजनीतिक मानचित्र या रेखाचित्र मानचित्र। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, जो आपका थीमेटिक मानचित्र है ये किसी विशिष्ट चीज को दिखाने के लिए यूज होता है, जैसे हमें रेलवे नेटवर्क दिखाना हो, सड़क दिखानी हो, पर यहाँ पर आपके जो वन दिखाने हो या वृक्ष दिखाने हो, तो थीमेटिक मानचित्र इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे दसवें का आंसर होगा आपका बी वाला।
ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, नीले रंग का इस्तेमाल किसे दिखाने में किया जाता है? जलाशयों को, पर्वतों को, मैदानों को, पठारों को। देखिए यहाँ पर बात की जाए यहाँ पर तो सामान्यतः नीले रंग का उपयोग जो है जलाशयों को दर्शाने के लिए होता है। भूरा रंग जो है यहाँ पर, यानी कि भूरा रंग जो है पर्वतों को दर्शाने के लिए यूज होता है। वहीं जो आपका पीला रंग है, पीला रंग आपका जो है ये पठारों के लिए इस्तेमाल होता है। पीला रंग आपका जो पठार हैं इनको दर्शाने के लिए यूज होता है। वहीं आपका जो हरा रंग है, हरा रंग खास करके मैदानों को दर्शाने के लिए यूज होता है, यानी मैदानों को हरे रंग से दर्शाते हैं। तो ये आपके रूट प्रतीक में आ जाते हैं ये वाले रंग। तो यहाँ पर ग्यारहवें का आंसर है आपका ए, यानी नीले रंग के लिए नीला रंग हमें जलाशयों को दर्शाता है। तो यहाँ पर ग्यारहवें का आंसर है आपका ए वाला। बारहवां प्रश्न है अब आपका, दिक् सूचक का उपयोग किया जाता है किसके लिए? प्रतीकों को दिखाने के लिए, मुख्य दिशा का पता लगाने के लिए या दूरी मापने के लिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं दिक् सूचक को अंग्रेजी में कंपास कहते हैं और कंपास का उपयोग मुख्य दिशा का पता लगाने के लिए किया जाता है। तो बारहवें का आंसर है आपका बी वाला। तेरहवां प्रश्न है अब आपका, पैमाना आवश्यक है मानचित्र के लिए, रेखाचित्र के लिए, प्रतीकों के लिए, दिशाओं के लिए। देखिए मानचित्र जो है आपका बहुत बारीकी से बनाया जाता है और मानचित्र को इस हिसाब से बनाया जाता है कि यहाँ पर जो आपकी सेंटीमीटर्स में जो दूरी हो वो एक्चुअल जो आपकी किलोमीटर्स वगैरह में या फिर जो भी दूरी हो, लेंथ हो, उसको संदर्भित करे। तो यहाँ पर पैमाने की सहायता से मानचित्र का निर्माण किया जाता है। तो पैमाना जो आपका है वो मानचित्र के निर्माण के लिए आवश्यक है ताकि हमें किसी भी जगह की एग्जैक्ट लोकेशन का पता चल पाए। तो यहाँ पर तेरहवें का आंसर है आपका ए वाला। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और देखिए बहुत जल्द आपकी कुछ नई सीरीज भी स्टार्ट होने वाली हैं जिनमें आपकी एथिक्स की सीरीज होगी। इसके अलावा मैं आर्ट एंड कल्चर की भी कुछ सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं और उसके बाद आर्ट एंड कल्चर फिनिश होने के बाद हम लोग आपकी जो इन्वायरमेंट वाली पुस्तक है वो भी कंप्लीट करेंगे, यानी इन्वायरमेंट वाली सीरीज भी आपकी आएगी। तो आई होप आप लोग जुड़े रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।